नमस्कार, खबरें खेती की में आपका स्वागत है। मैं हूं अनीता निर्वाण और अब खबरें विस्तार से। वर्तमान सरकार किसानों के उत्थान में कई नीतियों का ऐलान कर चुकी है। वहीं NABARD भी हर तरह से उसकी मदद में सहयोग करने में लगा हुआ है।
12 जुलाई 2016 New Delhi के Vigyan Bhavan में NABARD द्वारा एक दिवसीय राष्ट्रीय सेमिनार का आयोजन किया गया, जिसका विषय था सन 2022 तक किसान की आय को दोगुनी कैसे किया जाए। इस सेमिनार का उद्घाटन केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री श्री अर्जुन राम मेघवाल ने किया। अपने अध्यक्षीय भाषण में उन्होंने किसानों की आय किस तरह दोगुनी की जाए इसके बारे में बताते हुए कहा,
डाइवर्सिफिकेशन प्रोडक्ट का भी हो, डाइवर्सिफिकेशन प्रोसेस का भी हो और डाइवर्सिफिकेशन टाइम का भी हो। तो अभी जो खेती कर रहा है किसान, उसकी इनकम में ये अगर आ गया डाइवर्सिफिकेशन प्रोडक्ट में, प्रोसेस में, टाइम में, तो निश्चित रूप से इनकम बढ़ेगी।
NABARD के 34 साल पूरे होने पर तथा इस राष्ट्रीय सेमिनार का उद्देश्य बताते हुए NABARD के अध्यक्ष डॉक्टर Harsh Kumar Bhanwala ने कहा,
इस सेमिनार का उद्देश्य ये है कि हम किस तरह से किसानों की इनकम को दुगना करें, उनकी आय को दुगना करें एक समयबद्ध टाइम फ्रेम के अंदर। 2022 तक हमें ये काम पूरा करना है। तो इसके लिए किसान अपनी आय अर्जन करता है खेती से, खेती से जुड़ी हुई हॉर्टिकल्चर की क्रॉप से, डेयरी से, सुअर पालन से, पोल्ट्री से, बी कीपिंग से, फॉरेस्ट्री से, और ये इनकम बढ़ भी सकती है अपनी इकाई की लागत को कम करके भी। इसके अलावा काफ़ी किसान ऐसे हैं जो छोटे किसान हैं और जो दूसरे तरीकों से, जो कृषि के अलावा जो और संसाधन हैं उनसे अपनी आय को अर्जित करते हैं, जो अपनी दिहाड़ी भी कमाते हैं रोज। ऐसे किसानों के हमने चार पांच रिसोर्सेज निकाले हैं कि उनकी इनकम कैसे बढ़ सकती है।
इस एक दिवसीय राष्ट्रीय सेमिनार में भारत सरकार और कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय से भी गणमान्य लोग उपस्थित थे।